Hello students, BA part second के स्टूडेंट्स को आज मैं dr manorama tyagi मनोविज्ञान विषय में चैप्टर पढ़ाऊंगी मनोविदलन। इससे पहले टेक्स्ट में मैंने आपको बताया था कि मनस्ताप मानसिक रोग क्या होते हैं। मनस्ताप मानसिक रोग वो मानसिक रोग होते हैं जो गंभीर प्रकार के मानसिक रोग होते हैं और जिसमें व्यक्ति के शारीरिक और मानसिक जो क्रियाएं हैं वो सब अस्त व्यस्त हो जाती हैं और वो अपने पर्यावरण के साथ समायोजन करने में असफल हो जाता है। उसकी इड, ईगो, परम, परा अहम इनमें आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं रहता और इस तरह के जो मानसिक विकार होते हैं इनको मनस्ताप की श्रेणी में रखा गया है। तंत्रिका ताप और मनस्ताप में दोनों में अंतर है। तंत्रिका ताप हल्के प्रकार के मानसिक रोग होते हैं और मनस्ताप जो गंभीर प्रकार के मानसिक रोग होते हैं, और गंभीर प्रकार के जो मानसिक रोग होते हैं उनमें मानसिक रोगियों को मानसिक अस्पताल में भर्ती कराना आवश्यक हो जाता है उपचार के लिए, क्योंकि अगर ऐसा ना किया जाए तो उनके खुद के लिए और परिवार के, समाज के अन्य सदस्यों के लिए वो एक खतरा बन जाते हैं। तो तंत्रिका ताप हल्के प्रकार के जैसे फोबिया है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव न्यूरोसिस है, ये जो आ, रोग हैं ये तंत्रिका ताप की श्रेणी में आते हैं। और मनस्ताप की श्रेणी में जैसे कि मैंने आपको इससे पहले टेक्स्ट में बताया, अनेक प्रकार के मानसिक रोग आते हैं जैसे मनोविदलन, उत्साह विषाद विकृति, मैनिक डिप्रेसिव साइकोसिस और पैरानोइया या संभ्रांति। तो आज मैं आपको मनस्ताप का जो एक मानसिक रोग है मनोविदलन, उसके बारे में बताऊंगी। मनोविदलन जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है, मनोविदलन, मन का विदलन होना, मन में दरार पड़ना। विदलन कहते हैं दरार पड़ने को। जब जो मानसिक स्थिति है वो हमारी विखंडित हो जाती है तब उसको मनोविदलन कहते हैं। और मनोविदलन नाम जो है इस मानसिक रोग को वो दिया है ब्लूलर ने 1912 में। ब्लूलर ने 1912 में ये नाम दिया। और schizophrenia इसको इंग्लिश में कहा जाता है, schizophrenia भी कहते हैं। वास्तव में इसका अर्थ जो है, मनोविदलन का अर्थ है यथार्थता से संबंध का विच्छेद हो जाना, वास्तविकता से संबंध विच्छेद हो जाना। वास्तविकता से मतलब है व्यक्ति को समय का ज्ञान नहीं रहता, ना ही उसको ये ज्ञान रहता है कि वो कहाँ पर है, क्या कर रहा है। सब तरह की जो वास्तविकताएं हैं, जो एक्चुअल पोजीशन है, उससे उनका संबंध विच्छेद हो जाता है। कोलमैन ने मनोविदलन की परिभाषा दी है कि मनोविदलन असामान्य व्यवहारों का समूह है जिसमें जिसमें रोगी जो है वो वास्तविकता के साथ संबंध स्थापित करने की योग्यता एवं उसकी संवेगात्मक और बौद्धिक प्रक्रियाओं में आधारभूत विक्षोभ उत्पन्न हो जाते हैं। इसी तरह से जेम्स डी पेज ने भी कहा है कि मनोविदलन व्यक्तित्व विघटन के द्वारा परिलक्षित अनेक मनोविकारों के समूह का बोध कराने वाला सामान्य पद है। मतलब क्या है इसका कि अनेक मनोविकारों का जो मनोविदलन है, इसमें और भी मानसिक विकारों के बहुत सारे लक्षण का एक समूह दिखाई देता है रोगी के अंदर। उसे भ्रम, विभ्रम, अनेक प्रकार के लक्षण उसमें दिखाई देते हैं। तो इस तरह से मनोविदलन की ये परिभाषा हो गई। 1860 में मोरेल नाम का एक मनोचिकित्सक था जिसने 13 वर्ष की एक बच्चे का अध्ययन किया जो कि एक बुद्धिमान विद्यार्थी था और धीरे-धीरे उसे अध्ययन में अरुचि होने लगी। वह एकांतवासी, वह उदास रहने लगा, स्मृति उसकी कमजोर हो गई। वह अक्सर अपने पिता को मारने की बात करता। मोरेल ने सोचा शायद लड़के की बौद्धिक और नैतिक शारीरिक क्रियाओं में कमी हो गई है और इन लक्षणों का कारण वंशानुक्रम है और इनको दूर नहीं किया जा सकता। उन्होंने इस मानसिक रोग को नाम दिया था डिमेंशिया प्रीकॉक्स। ब्लूलर वो पहले मानसिक रोग विशेषज्ञ थे जिन्होंने इसको schizophrenia नाम दिया। घटनाक्रम की अगर हम बात करें तो सामान्य जनसंख्या में देखा गया है कि एक से दो प्रतिशत केस मनोविदलन के देखने में आते हैं और स्त्री और पुरुष पुरुष दोनों में समान रूप से ये मानसिक रोग पाया जाता है। मानसिक अस्पताल की अगर हम बात करें तो 20 से 25 परसेंट केस मनोविदलन के मानसिक अस्पतालों में आते हैं और अन्य रोगों की अपेक्षा इसमें आरोग्य लाभ जो है वो बहुत धीमा तथा मृत्यु दर जो है वो बहुत ही ज़्यादा होती है और यह रोग किसी भी आयु में हो सकता है। औसत आयु 15 से 45 वर्ष के बीच में है।
तो ये इस तरह से घटनाक्रम से मतलब है कितने प्रतिशत घटनाएँ होती हैं और ठीक होने की क्या संभावना है और लिंग के आधार पर क्या इसमें भेद होता है मानसिक रोग उत्पन्न होने में, ये इसके अंतर्गत आता है। अब अगर हम लक्षणों की बात करें, लक्षणों की बात करें तो इसमें जो लक्षण देखे जाते हैं वो ये देखा गया है कि एकांत प्रिय होना, सांसारिक कार्यों में रुचि का कम होना, रोज के जीवन के कार्यों में यह रोगी रुचि लेना कम कर देते हैं, दिवा स्वप्न देखना, दिन में सपने देखना, संवेगों का असंतुलन। संवेगों का असंतुलन से मतलब है कि कभी वो आ, खुश हो जाएंगे और बहुत कभी दुख में डूब जाएंगे। और अधिकतर केसों में ये देखा गया है कि ये लक्षण उस समय अचानक उभर कर आते हैं जब व्यक्ति के जीवन में कोई सांवेगिक आघातपूर्ण घटना होती है, किसी प्रियजन की मृत्यु, कोई आर्थिक हानि, इस तरह से जब कोई घटना घटती है तो व्यक्ति में इस तरह के लक्षण देखने में मिलते हैं। और इसके अलावा विखंडित विचार, कि इस रोग में रोगी में विचार प्रक्रिया जो है, उसकी थिंकिंग प्रोसेस जो है वो बिखर जाती है, विखंडित हो जाती है। रोगी को समस्या समाधान करने में, निर्णय लेने में, ध्यान को एकाग्र करने में परेशानी होने लगती है। इसी प्रकार से कई बार उसके अंदर उचित अनुचित का ख्याल आता रहता है। विचारों की विकृतियों के साथ साथ उसमें संवेगिक विकृति भी पाई जाती है, क्योंकि विचारों से ही संवेग जुड़े हुए हैं और रोगी बिना किसी कारण के और बिना किसी मौके के अचानक कई बार हंसने लगता है, रोने लगता है, नाचने गाने लगता है और इस तरह के व्यवहार उसमें अक्सर देखने में आते हैं। जो दूसरा जो अगला जो लक्षण है उसके अंदर वो है चिंता व आतंक। व्यक्ति को अपने विचारों भावनाओं पर नियंत्रण नहीं रहता, उसमें एक हमेशा गहरी चिंता और आतंक उत्पन्न हुआ रहता है। ये जो चिंता और आतंक है ये मनोविदलन का मुख्य लक्षण है। तीसरा जो अगला जो सॉरी अगला जो लक्षण है वो है भ्रम और विभ्रम।
भ्रम और विभ्रम से मतलब है कि इन रोगियों को अनेक प्रकार के भ्रम और विभ्रम, भ्रम वो होते हैं जब व्यक्ति किसी उद्दीपक को का गलत प्रत्यक्षीकरण कर लेता है। जैसे रस्सी पड़ी हुई है, उसको हम सांप समझ लें, वो भ्रम है। और विभ्रम वो होता है जिसमें सामने कोई भी उत्तेजना नहीं होती, लेकिन फिर भी वो दिखाई देती है। तो इन रोगियों में भ्रम और विभ्रम दोनों ही उत्पन्न हो जाते हैं। रोगी वास्तविकता से दूर भागना चाहता है, उसे अनेक प्रकार के भ्रम विभ्रम होते हैं, जैसे उसे अनेक प्रकार की आवाज़ें सुनाई दे सकती हैं, जैसे कोई उसको धमकी दे रहा है, कोई उसे चेतावनी दे रहा है, या उसके कार्यों के लिए उसकी आलोचना कर रहा है। ये आवाज़ें उसके, उसे लगता है उसकी दुश्मनों की आवाज़ें हैं जो कि उसको मारने का षड्यंत्र कर रहे हैं, या फिर उसे कई बार ईश्वरीय आवाज़ें सुनाई देती हैं, उसे लगता है ईश्वर ईश्वर से उसकी बात हो रही है। रोगी की दृष्टि संबंधी भी विभ्रम होते हैं। रोगी धार्मिक दृश्य देखता है कई बार, उसे लगता है ईश्वर ने उसमें प्रवेश कर लिया है और उसे अपने मृत संबंधियों की आत्माएँ भी दिखाई देने लगती हैं। तो इस तरह से भ्रम और विभ्रम में वो घिरा रहता है और अपने आप से ही कई बार बातें करने लगता है। कभी वो अपने आप को महान कवि समझता है तो कविताएँ करने लगता है, कभी वो अपने आप को महान गायक समझता है तो वो गीत गाने लगता है। इस तरह के लक्षण उसमें दिखाई देते हैं। भाषा संबंधी लक्षण भी उसमें देखने में आते हैं। भाषा संबंधी अनेक विकृतियाँ उसमें देखने में आती हैं। वे आत्मकेंद्रित हो जाते हैं, बहुत कम बोलते हैं क्योंकि वे बाहरी दुनिया से डरे हुए होते हैं। कभी-कभी वे सोचते हैं कि वे मर चुके हैं या उनको लगता है कि उनकी सांस में जहर घुल गया है। और दूसरी तरफ कुछ रो, रोगी बहुत अधिक बोलने लगते हैं, पर उनकी भाषा जो है वो बिल्कुल असंगत होती है, उसमें कोई तालमेल नहीं होता है। वाक्य अधूरे होते हैं और बिखरे हुए होते हैं। सुनने वालों को उनके शब्द निरर्थक लगते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि वो क्या बोल रहे हैं, पर कभी-कभी उसमें गहरा अर्थ भी छुपा हुआ होता है। देखने में उनकी भाषा शब्दों का जैसे एक सलाद होता है, मिक्सचर, वो लगता है, जिसमें कोई आपस में कोई संबंध शब्दों में नहीं होता। इसी तरह से लेखन संबंधी विकार देखने में मिलते हैं। कुछ रोगी पेंसिल को हाथ तक नहीं लगाते, वो बिल्कुल लिखना नहीं चाहते हैं, परंतु कुछ रोगी लिखते हैं।
उनके भाषण के समान उनके लेखन में भी बहुत सारी अजीब चीज़ें होती हैं। लिखने में अनेक दोष जैसे पुनरावृत्ति, एक ही शब्द को बार बार लिखना, ऊंचा नीचा लिखना, विराम अर्धविराम की गलतियां करना, लाइन, संख्याएं, शब्द सब उबड़ खाबड़ तरीके से लिखे होते हैं और वो कई बार नए नए शब्द बनाकर अपने आप लिखते रहते हैं। तो इस तरह से लेखन संबंधी विकार उनमें देखने में आते हैं। वास्तविकता से पलायन, तीव्र मनोविदलन के जो रोगी होते हैं उनमें बाहरी दुनिया दुनिया से वो दूर भागना चाहते हैं। उनको लगता है कि वो सबसे दूर भाग जाएं, वो अपनी ही दुनिया में खोए रहना चाहते हैं। और जब रोग यह तीव्र हो जाता है तो वो वास्तविकता से पलायन अधिक गंभीर हो जाता है। रोगी की रुचि दूसरे लोगों में, संबंधियों में कम हो जाती है और उसमें संसार के प्रति एक नकारात्मक और आक्रामक प्रवृत्ति उत्पन्न हो जाती है। यदि रोगी को वास्तविकता के पास लाने का प्रयास किया जाए तो वह प्रवृत्ति और भी अधिक बढ़ जाती है और वो और ज़्यादा आक्रामक और नकारात्मक हो जाता है। इन लक्षणों के अलावा कुछ अन्य मानसिक लक्षण भी इस रोग में दिखाई देते हैं, जैसे इन रोगियों का स्वास्थ्य कमज़ोर हो जाता है, उचित आहार, व्यायाम, नींद की कमी के कारण ये दिन पर दिन कमज़ोर होते चले जाते हैं, शरीर का तापमान असामान्य रहता है। तो इस तरह के अन्य मानसिक लक्षण भी इन रोगियों में दिखाई देते हैं। तो ये मैंने आज आपको बताया कि मनोविदलन मानसिक रोग क्या है, उसकी परिभाषा क्या है और इस मानसिक रोग में कौन-कौन से लक्षण हैं और इसका घटनाक्रम क्या है। इस मानसिक रोग के ठीक होने की संभावना यद्यपि कम होती है, लेकिन अगर सही तरीके से टाइम से इलाज दिया जाए तो ये मानसिक रोग ठीक भी हो सकते हैं। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मनोविदलन के कितने प्रकार हैं, मनोविदलन के प्रकार नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इस बारे में बताऊंगी। Thank you so much student.